तीन, महात्मा बुद्ध और त्रिकाय का सिद्धांत। पिछले अध्याय में हमने गौतम बुद्ध की पारंपरिक जीवन गाथा के बारे में वर्णन किया है। इसमें कितनी बातें कल्पित कथाओं पर आधारित हैं और कितने तथ्य ऐतिहासिक हैं, यह कभी निश्चित नहीं किया जा सकता। महत्व तो उस संदेश का है जो इसके द्वारा हमें मिलता है। शाश्वत सत्य यानी धर्म को प्रकट करने के लिए ही महात्मा बुद्ध ने देह धारण की थी। संदर्भ के अनुरूप धर्म के कई अर्थ हैं, जैसे कि परम तत्व, पूर्ण ज्ञान, शाश्वत सत्य और सच्चा मार्ग। विभिन्न सूत्रों में जब हमें यह बताया जाता है कि महात्मा बुद्ध इस संसार में धर्म को प्रकट करने के लिए आए, तो धर्म से उनका अभिप्राय परम सत्य के साथ-साथ उस मार्ग से भी है जिसके द्वारा उस परम सत्य की प्राप्ति होती है। फिर बौद्ध धर्म में महात्मा बुद्ध का कैसा चित्रण किया गया है? महात्मा बुद्ध का जन्म निश्चित समय पर हुआ और उनकी मृत्यु भी निश्चित समय और स्थान पर हुई। क्या इस तथ्य का यह अर्थ है कि किसी दूसरे प्राणी के समान वे भी समय और स्थान की सीमाओं से बंधे थे? दूसरे शब्दों में, क्या वे भी अन्य सांसारिक पदार्थों या व्यक्तियों के समान सीमित और नश्वर थे? अगर ऐसा है तो उन्हें दूसरे सांसारिक प्राणियों से अलग कैसे माना जा सकता है? साथ ही जो सीमित और नश्वर है, क्या उसे सत्य माना जा सकता है? क्या परम सत्य सीमित हो सकता है? और क्या इसका अस्तित्व कभी समाप्त हो सकता है? बुद्ध के त्रिविध रूप। पाली भाषा में लिखे गए आरंभिक धार्मिक साहित्य को पढ़कर लगता है कि महात्मा बुद्ध ने स्वयं अपने वास्तविक स्वरूप को समझने के लिए सुझाव दिए हैं। बाद में बौद्ध धर्म की महायान शाखा ने इन सुझावों के अर्थ की विस्तृत व्याख्या करते हुए त्रिकाय का सिद्धांत विकसित किया। संक्षेप में यह सिद्धांत स्पष्ट करता है कि बुद्ध को त्रिविध रूप में देखा जा सकता है, जो इस प्रकार है: स्थूल, दिव्य और परिपूर्ण। इस सिद्धांत के आधार पर माना जाता है कि बुद्ध के तीन रूप या शरीर हैं। निर्माण काय जो स्थूल काया है, संभोग काय जो आनंदमय या दिव्य काया है और जिसका अस्तित्व दिव्य लोकों में है, और धर्म काय या सतकाय जो परम तत्व के साथ एक रूप है।
पाली त्रिपिटक के संयुक्त निकाय के वक्कली सुत्त में बुद्ध अपनी धर्मकाय और निर्माण काय में अंतर बताते हैं। इस सुत्त में वक्कली नाम के एक भिक्षु के बारे में बताया गया है कि जब वह गंभीर रूप से बीमार था तो उसने महात्मा बुद्ध को संदेश द्वारा निवेदन किया कि वे कृपा कर उससे मिलने आएँ। लंबे समय से गौतम बुद्ध के दर्शन न करने पर दुख और पश्चाताप से भरे वक्कली ने बुद्ध के आने पर कहा, प्रभु, मैं बहुत दिनों से आपका दर्शन करना चाहता था, परंतु मेरे शरीर में इतनी शक्ति नहीं थी कि आप तक पहुँच सकूँ। इस पर महात्मा बुद्ध ने कहा, वक्कली, इस नश्वर शरीर यानी पूती काय को देखने में क्या रखा है? जो धम को देखता है वह मुझे देखता है, जो मुझे देखता है वह धम को देखता है। वक्कली, धम को देखते हुए वह मुझे देखता है और मुझे देखते हुए वह धम को देखता है। पाली धर्म ग्रंथों में एक और स्थान पर द्रोण नाम के ब्राह्मण से बात करते हुए महात्मा बुद्ध यह संकेत देते हैं कि यह स्थूल शरीर उनका वास्तविक स्वरूप नहीं है। तब महात्मा बुद्ध के पद चिन्हों का अनुसरण करते हुए द्रोण ने देखा कि वे एक वृक्ष के नीचे शांत बैठे थे। उन्हें देखकर मन में श्रद्धा उत्पन्न हो रही थी। उनकी इंद्रियाँ और मन शांत थे, क्योंकि उन्होंने अपनी इंद्रियों को वश में करके पूर्ण रूप से आत्मनियंत्रण की स्थिति प्राप्त कर ली थी। हाथी यानी एक महान आत्मा को देखकर द्रोण महात्मा बुद्ध के पास आए और कहा, श्रद्धेय, क्या आप देव हो? नहीं ब्राह्मण, मैं कोई देव नहीं हूँ। तो फिर आप गंधर्व हो? नहीं ब्राह्मण, ऐसा नहीं है। तो आप यक्ष हो? नहीं ब्राह्मण, मैं कोई यक्ष नहीं हूँ। तो फिर हे श्रद्धेय, आप एक मानव हो? नहीं ब्राह्मण, मैं कोई मानव भी नहीं हूँ। आप मेरे सभी प्रश्नों का उत्तर नहीं में दे रहे हैं। तो फिर हे श्रद्धेयी, आप हैं कौन? तब महात्मा बुद्ध ने कहा, हे ब्राह्मण, तुम यही समझ लो कि मैं बुद्ध हूँ। जैसा कि बौद्ध धर्म के एक जाने माने विद्वान जंजीरो ताकाकुसु ने वर्णन किया है, महात्मा बुद्ध ने आगे यह भी कहा।
यदि तुम मेरे उपदेश पर दृढ़ रहोगे और उसका अभ्यास करते रहोगे तो क्या यह ऐसा नहीं होगा जैसे कि मेरी धर्मकाय सदा के लिए यहाँ रहेगी? इसकी व्याख्या करते हुए ताकाकुसु कहते हैं, यहाँ धर्मकाय का अर्थ है कि स्थूल शरीर के नष्ट होने के बाद उनकी काया धर्म के रूप में विद्यमान रहेगी। पाली धर्म ग्रंथ में जब यह वर्णन मिलता है कि महात्मा बुद्ध अपने दिव्य सूक्ष्म रूप में कई देवताओं से मिलने उनके मंडलों में गए तो संभोग काय यानी आनंदमय या दिव्य शरीर का भी अर्थ स्पष्ट हो जाता है। उदाहरण के लिए, महात्मा बुद्ध एक बार बक ब्रह्मा और मार से उस समय मिले जब बक ब्रह्मा अपने देवगणों के साथ सभा में विराजमान थे। बौद्ध धर्म में बक ब्रह्मा एक देवता के रूप में माने गए हैं और मार को सांसारिक प्रलोभन देने वाला माना जाता है। वहाँ महात्मा बुद्ध ने बक ब्रह्मा से अपने इस भ्रम को त्याग देने का निवेदन किया कि उनका स्वर्गीय संसार अविनाशी है। इस कथा से स्पष्ट हो जाता है कि त्रिकाय के सिद्धांत की जड़ें बौद्ध धर्म में पहले से ही स्थापित हो चुकी थीं। इस सिद्धांत को महायान शाखा के आचार्यों ने विकसित और व्यवस्थित किया। महायान शाखा में महात्मा बुद्ध के स्थूल रूप और इसके द्वारा प्रकट किए गए सत्य में स्पष्ट रूप से अंतर बताया गया है। दूसरे शब्दों में, ऐतिहासिक बुद्ध को धर्म का मूर्तिमान रूप माना गया, परंतु धर्म उनके मनोभौतिक रूप से कहीं बढ़कर है। महायान शाखा के धर्म ग्रंथों में से लिए गए कुछ उद्धरणों से यह बात स्पष्ट हो जाती है। उदाहरण के लिए, अष्ट सहस्रिका प्रज्ञा पारमिता यानी perfection of wisdom sutra in eight thousand lines में देवताओं के राजा शक्र ने महात्मा बुद्ध के इन वचनों को उद्धृत किया है। धर्मकाय ही बुद्ध है, प्रभु है, परंतु हे भिक्षुओं, तुम्हें यह नहीं सोचना चाहिए कि यह स्थूल शरीर ही मैं हूँ। हे भिक्षुओं, तुम मुझे धर्मकाय की उपलब्धि के आधार पर ही देखो। उसी ग्रंथ में यह भी कहा गया है, तथागत निश्चय ही ना तो कहीं से आते हैं, न कहीं जाते हैं, क्योंकि तथता तो अचल है और तथागत ही तथता है। वे लोग मूर्ख हैं जो यह सोचते हैं कि तथागत आते जाते हैं, क्योंकि तथागत की वास्तविक पहचान उनकी रूपकाय से नहीं हो सकती।
ध्यान दें, तथागत बुद्ध की ही एक उपाधि है, जो परम सत्य अथवा परम सत्ता के साथ उसकी एकात्मकता को दर्शाती है। रूपकाय निर्माण काय का ही पर्याय है, जो बुद्ध का साकार रूप है। धर्मकाय ही तथागत है। जैसा कि नौवीं शताब्दी के चीनी गुरु हुआंग पो ने, जो सी युन के नाम से भी प्रसिद्ध हैं, स्पष्ट किया है, सभी बुद्ध और सभी चेतन जीवात्माएँ परम मन के अतिरिक्त और कुछ नहीं हैं। ध्यान दें, धारणाओं और विचारों से परे जो अभिव्यक्त न होने वाला सत्य है, हुआंग पो उस सत्य के लिए मन शब्द का प्रयोग करने के लिए संतुष्ट नहीं थे, क्योंकि उन्होंने यह स्पष्ट किया है कि परम मन वास्तव में मन नहीं है। परंतु उन्हें किसी पारिभाषिक शब्द का प्रयोग करना था और उन्होंने अपने पूर्वजों द्वारा प्रयुक्त शब्द मन का ही प्रयोग किया, जिसे चीनी भाषा में जिन कहते हैं, और इसके सिवाय किसी का अस्तित्व नहीं है। यह मन जो अनादि है, अजन्मा तथा अनश्वर है। यह ना तो हरा है, ना पीला, ना ही इसका कोई रूप या आकार है। यह उन पदार्थों की श्रेणी में नहीं आता जिनका अस्तित्व होता है या नहीं होता, न ही उसे नया या पुराना समझा जा सकता है। ना यह लंबा है, ना नाटा, ना बड़ा है, ना छोटा। यह तो हर प्रकार की सीमा, माप, नाम, चिन्ह और तुलनाओं से परे है। यह वह है जो तुम अपने सामने देखते हो। जब इसके बारे में सोच विचार करने लगते हो तो एकदम गलती कर बैठते हो। यह उस अथाह शून्य के समान है जिसका ना पार पाया जा सकता है, ना उसे मापा जा सकता है। यह परम मन ही बुद्ध है और बुद्ध तथा चेतन जीवात्माओं में कोई अंतर नहीं है। परंतु चूँकि चेतन जीवात्माओं का संबंध विभिन्न आकारों से है, इसलिए वे बुद्धत्व को बाहर ही खोजती हैं। क्योंकि वे खोज करती हैं, इसी कारण वे भटक जाती हैं। क्योंकि ऐसा करने का अर्थ है बुद्ध की खोज के लिए बुद्ध का ही प्रयोग करना और मन को समझने के लिए मन का ही प्रयोग करना। ऐसा करते हुए चाहे वे पूरा युग बिता दें तो भी उन्हें यह बुद्धत्व प्राप्त नहीं हो सकता।
इन्हें मालूम नहीं कि अगर वे अपनी धारणाओं और विचारों पर रोक लगा दें और अपनी आकुलता भूल जाएँ, तो बुद्ध उनके सामने प्रकट हो जाएँगे, क्योंकि यह मन ही बुद्ध है और बुद्ध ही सर्व जीवात्मा स्वरूप हैं। एक साधारण जीवात्मा में प्रकट होने से उसका महत्व कम नहीं हो जाता और न बुद्ध में प्रकट होने पर उसका महत्व बढ़ जाता है। यही बात महात्मा बुद्ध ने वज्रछेदिका प्रज्ञापारमिता यानी डायमंड सूत्र में कही है। हे सुभूति, यानी एक वरिष्ठ भिक्षु, तथागत सच्ची तथता का पर्याय है। इसमें आगे कहा गया है, जो भी यह कहता है कि तथागत आते हैं या जाते हैं, वह मेरे उपदेश का अर्थ नहीं समझता। क्यों? क्योंकि तथागत उसे ही कहा जाता है जो कहीं जाता नहीं, न ही कहीं से आता है। इसीलिए उसे तथागत, अरहत या सम्यक संबुद्ध कहा जाता है। महायान शाखा के सद्धर्म पुंडरीक यानी लोटस सूत्र में स्पष्ट किया गया है कि अमर अविनाशी तथागत इस मायावी संसार में जन्म और मृत्यु का दिखावा क्यों करते हैं। वे जो भी करते हैं वह एक जादू के करतब के समान है, ठीक उसी प्रकार जैसे कि इस संसार की हर चीज जिसका हम अनुभव करते हैं। सद्धर्म पुंडरीक में बताया गया है कि सांसारिक जीवों के स्तर पर आकर करुणामय तथागत उन जीवों को ज्ञान देने और चेताने के लिए सर्वश्रेष्ठ उपाय कौशल्य का प्रयोग करते हैं, जिसके बिना ये जीव निर्वाण प्राप्ति के अपने मूल दायित्व को अनदेखा कर देंगे, जैसा कि सद्धर्म पुंडरीक में बताया गया है। तथागत का जीवन अनंत है, वे नित्य हैं। यद्यपि तथागत ने निर्वाण में प्रवेश नहीं किया है, तथापि जिन जीवों को वे ज्ञान देना चाहते हैं, उनके लिए यह दिखावा करते हैं कि उन्होंने निर्वाण प्राप्त कर लिया है। क्योंकि ऐसा हो सकता है कि यदि मैं यहाँ अधिक समय तक रहा और बार-बार दिखाई देता रहा, तो वे जीव जिन्होंने अच्छे कर्म नहीं किए हैं, जिनमें कोई गुण नहीं है, जो अभागे हैं, जो विषय भोगों के चाहवान हैं, अज्ञानी हैं और झूठी माया के जाल में फंसे हुए हैं, वे यह जानकर कि तथागत यहीं रहेंगे, सोच लेंगे कि जीवन केवल आनंद उपभोग के लिए है। वे यह नहीं समझ पाएंगे कि तथागत को प्राप्त करना बहुत कठिन है।
इस विश्वास में कि तथागत तो हमेशा ही यहाँ होंगे, वे इस त्रिलोकी से बचने के लिए अथक प्रयास नहीं करेंगे और न ही यह समझ पाएँगे कि तथागत की प्राप्ति आसान नहीं है। इसलिए तथागत ने अपने सर्वश्रेष्ठ उपाय कौशल्य द्वारा उन जीवात्माओं से यह कहा, हे भिक्षुओं, इस संसार में तथागत कभी-कभी ही प्रकट होते हैं। जब वे तथागत को नहीं देखेंगे, तब वे उनके दर्शन पाने के लिए व्याकुल होंगे। इस विचार से जिन जीवों को तथागत ज्ञान देना चाहते हैं, उनके लिए वे निर्वाण में प्रवेश किए बिना यह घोषणा कर देते हैं कि उन्होंने निर्वाण में प्रवेश कर लिया है और यह स्वयं तथागत द्वारा धर्म पर दिया गया प्रवचन है। जब वे ऐसा फरमाते हैं तो तथागत की ओर से इसमें कुछ असत्य नहीं होता। संभोग काय वह आनंदमय या दिव्य काया है, जिसके द्वारा बुद्ध शुद्ध दिव्य मंडलों में प्रकट होते हैं, जहाँ वे उन बोधिसत्वों के साथ जो पवित्र तथा करुणामय आत्माएँ हैं, धर्म के आनंद की चर्चा करते हैं। आगे दिए गए कुछ उदाहरण संभोग काय की महिमा तथा उन मंडलों के आनंद की ओर संकेत करते हैं, जहाँ यह काया प्रकट होती है। तब उस श्रद्धेयी महापुरुष यानी बुद्ध ने मानव दृष्टि से नहीं, बल्कि प्रज्ञा चक्षु से अपनी महान सभा की ओर फिर से देखा। सिंह राज की तरह ज़ोर से खिलखिलाकर हंस उठने पर उनकी दोनों भ्रिकुटियों के मध्य यानी बिंदु ऊर्णा से प्रकाश की किरणें निकल रही थीं, जो एक चमकते हुए इंद्रधनुष के समान, उगते हुए सूरज के समान अत्यंत तेज और कांति से युक्त थीं, जिन्हें आकाश से शक्र, ब्रह्मा और दिक्पालों ने देखा। सद्धर्म पुंडरीक में भी बुद्ध के विषय में ऐसा ही वर्णन मिलता है। उस समय उस श्रद्धेयी महापुरुष की दोनों भ्रिकुटियों के मध्य बिंदु से प्रकाश की एक किरण निकली। यह किरण पूर्व में अठारह हज़ार बुद्ध क्षेत्रों में व्याप्त हो गई। ये सभी बुद्ध क्षेत्र प्रकाश की इस किरण से जगमगा उठे।
जो घोर नरक अवीची से लेकर सर्वोच्च दिव्य मंडल तक फैल गई। सुखावती जो सर्वोच्च दिव्य मंडल है, जहाँ आत्मा संबोधि या निर्वाण की स्थिति प्राप्त करने से पहले रहती है, इसके आनंद और सौंदर्य की ओर संकेत करते हुए सुखावती व्यू में कहा गया है, और हे आनंद, सुखावती नाम का लोक जिसके स्वामी भगवत अमिताभ हैं और जो इस लोक के बुद्ध भी हैं, समृद्ध, संपन्न और सुखपूर्वक निवास करने योग्य हैं। वहाँ रत्नों के वृक्ष हैं जो सुनहरे रंग के हैं और सोने के बने हुए हैं। रुपहले यानी चांदी के रंग के हैं और चांदी के ही बने हुए हैं। हीरे के रंग के हैं और हीरों से ही बने हुए हैं। वहाँ ऐसे कमल के फूल हैं जिनका घेरा आधा योजन यानी दस किलोमीटर का है। एक योजन, दो, तीन, चार या पाँच योजन तक है और कुछ का घेरा तो दस योजन तक है। हे आनंद, सुखावती के उस देश में तरह तरह की नदियाँ बहती हैं, जिनकी मधुर प्रतिध्वनि गहन, अज्ञात, अगम्य, निर्मल और कानों को सुख देने वाली हैं। हे आनंद, उस सुखावती लोक में जीव भोजन के रूप में ठोस या तरल पदार्थ जैसे रसेदार खाना या चाशनी नहीं लेते, परंतु जो कुछ भी खाने की उनकी इच्छा होती है, वे उसे अपने सामने परोसा हुआ देखते हैं और उन्हें लगता है कि उन्होंने वह खाना खा लिया है। इस प्रकार उनके शरीर और मन की इसी से तृप्ति हो जाती है। उन्हें कोई खाद्य पदार्थ मुँह में डालने की आवश्यकता नहीं होती। त्रिकाय से संबंधित इन उद्धरणों से संकेत मिलता है कि धर्मकाय या सत्काय ही बुद्ध का वास्तविक स्वरूप है। काय यानी शरीर या रूप को यहाँ विशेष अर्थ में प्रयोग किया गया है। इसका भाव केवल शक्ति अथवा ऊर्जा का एक केंद्र है, जिसकी कोई सीमा नहीं है। उदाहरण के लिए, धर्मकाय शुद्ध चेतना है, इसमें कोई स्थूल या जड़ तत्व नहीं है, जो इसे किसी भी प्रकार से सीमित कर सके। बौद्ध धर्म में इसे परम तत्व या सबका परम आधार माना गया है। यह निरपेक्ष है, पूरी तरह समय और स्थान की सीमाओं से परे है और हमारे संसार के गोचर घटनाक्रमों की सीमाओं से बहुत परे होते हुए इसके साथ साथ भी चलता है।
अन्य दोनों शरीर इसी से प्रकट होते हैं और इसी पर आधारित हैं। यद्यपि यह अपने आप में परिपूर्ण है, अखंडनीय है। यह सदा एक रूप रहता है। वह परिपूर्ण या वास्तविक बुद्ध या तथागत स्वयं दिव्य अथवा आनंदमय सूक्ष्म रूप में प्रकट होता है, जिसे संभोग काय कहते हैं और जिसका उद्देश्य शुद्ध बुद्ध क्षेत्रों में बोधिसत्वों को उपदेश देना है। ये बुद्ध क्षेत्र विशुद्ध आनंदमय स्वर्ग या लोक हैं। विभिन्न बुद्ध क्षेत्रों में तथागत के विभिन्न दिव्य रूप देखे और सुने जाते हैं। इसी प्रकार भौतिक संसार में बुद्ध भौतिक रूप में प्रकट होते हैं। यह काया निर्माण काय कहलाती है, जो इस स्थूल जगत के दुखी जीवों को बचाने का कार्य करती है। कुछ बौद्ध मत वालों ने बुद्ध के चार स्वरूपों का वर्णन किया है। हम सुन चुके हैं कि देवताओं, ब्रह्माओं आदि की सहायता करने के लिए, उन्हें ज्ञान देने के लिए तथा उनके संदेह दूर करने के लिए बुद्ध अलग-अलग रूप धारण करते हैं और विभिन्न मंडलों में जाते हैं। इसलिए बुद्ध के तीन, चार या अनेक रूपों के बारे में संकुचित दृष्टिकोण नहीं रखना चाहिए। यह इस बात पर निर्भर करता है कि हम उन मंडलों का विभाजन मोटे तौर पर करते हैं या विस्तार से करते हैं। इतिहास प्रसिद्ध बुद्ध का महत्व। यदि धर्मकाय ही बुद्ध का वास्तविक स्वरूप है तो फिर ऐतिहासिक बुद्ध का क्या महत्व है? उनकी क्या भूमिका है? यदि कोई इन प्रश्नों को सुलझाना चाहता है तो उसे यह बात समझनी होगी कि परम सत्य अद्वैत है और बुद्ध वास्तव में अखंडनीय हैं, भले ही वे अलग-अलग रूपों में प्रकट होते हैं। प्रज्ञा ही वास्तविक बुद्ध है, जो अखंड रूप से महाकरुणा का अभिन्न अंग है। सच्ची प्रज्ञा और करुणा से युक्त बुद्ध वह सर्वश्रेष्ठ अथवा सबसे उपयुक्त विधि बता सकते हैं, जिसके द्वारा इस संसार के अज्ञानी और दुखी लोगों को बचाया जा सके। इस सर्वश्रेष्ठ अथवा सबसे उपयुक्त विधि को बौद्ध धर्म की महायान शाखा में उपाय कौशल्य कहा गया है।
इस उपाय कौशल्य द्वारा धर्मकाय या वास्तविक बुद्ध इस संसार के लोगों के प्रति करुणा रखते हुए उनकी भलाई और खुशी के लिए इस जगत में अवतरित होते हैं। केवल इस देह रूप के द्वारा ही वे इस स्थूल जगत के लोगों को जागृत कर सकते हैं और उन्हें परम धाम का मार्ग बता सकते हैं। इस उद्देश्य को पूरा करने का और कोई तरीका नहीं है। जैसा कि अष्ट सहस्रिका प्रज्ञापारमिता में कहा गया है, तथागत का देह स्वरूप उनकी पूर्ण प्रज्ञा के उपाय कौशल्य का परिणाम है और यह स्वरूप दूसरों द्वारा उस सर्वज्ञाता को जानने या प्राप्त करने का एक निश्चित आधार बन जाता है। इस आधार के सहारे ही सर्वज्ञाता के ज्ञान का साक्षात्कार होता है। बुद्ध का देह स्वरूप केवल उनके असली स्वरूप को सांसारिक लोगों से छिपा कर रखता है, परंतु वास्तव में बुद्ध सदैव एक रूप रहते हैं। सद्धर्म पुंडरीक में देहधारी बुद्ध कहते हैं, मैं तथागत हूँ, पुण्यशील हूँ, अजेय हूँ। मैंने दूसरों के उद्धार के लिए ही इस संसार में जन्म लिया है। अवतंसक सूत्र में हम पढ़ते हैं, बुद्ध अक्सर संसार में प्रकट होते हैं, सभी जीवात्माओं को ज्ञान देने के लिए, उन्हें सत्य का मार्ग दिखाने के लिए, उन्हें समझाने और चिताने के लिए और उन्हें प्रज्ञा की अवस्था में लाने के लिए। इस स्थूल जगत के स्तर पर रहने वाले मनुष्यों के लिए धर्मकाय अथवा वास्तविक बुद्ध तक पहुंचना संभव नहीं है। जब तक बुद्ध इस स्थूल जगत के लोगों पर अपार दया करके उनके स्तर पर आकर प्रकट नहीं होते, तब तक वे लोग उन्हें कभी नहीं देख सकते, न उनके साथ बातचीत कर सकते हैं और न ही उनसे कोई लाभ उठा सकते हैं। इसलिए बुद्ध का आवरण युक्त देह स्वरूप उनका वास्तविक स्वरूप न होने पर भी इस संसार के लोगों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसके बिना न तो सांसारिक लोगों को जागृत किया जा सकता है और न ही बचाया जा सकता है। जापान के एक बौद्ध विद्वान डी टी सुजुकी ईसाई धर्म में वर्णित त्रिरूप परमेश्वर यानी पिता, पुत्र और होली घोस्ट की धारणा के अनुरूप बौद्ध धर्म के इस विचार को स्पष्ट करते हैं। वे कहते हैं, हम धर्मकाय की तुलना ईसाई धर्म में ईश्वरत्व की धारणा से कर सकते हैं।
धर्मकाय को स्वभाव काय भी कहा जाता है, जिसका अर्थ है स्वभाव के अनुरूप काया, यानी जू जिंग शिन, क्योंकि यह अपने में ही निवास करती है, यह अपने स्वभाव को स्थिर रखते हुए कायम रहती है। इस दृष्टिकोण से यह बुद्ध का परिपूर्ण सारतत्व है, जिसमें परम शांति विराजमान है। सुजुकी आगे स्पष्ट करते हैं, बुद्धत्व का सार रूप धर्मकाय है, परंतु जब तक बुद्ध अपने सार रूप में रहते हैं, तब तक इस संसार के किसी भी व्यक्ति के निर्वाण की कोई आशा नहीं की जा सकती। बुद्ध को अपने मूल रूप को त्यागना पड़ता है और ऐसा रूप धारण करना पड़ता है जिसे संसार के प्राणी ग्रहण कर सकें और जिसे वे समझ सकें। परम बुद्धत्व मानो शब्द स्वरूप में प्रकट होता है और केवल वे ही इसे देख सकते हैं जो पूर्व जन्म के संस्कारों द्वारा इसे देखने के लिए तैयार हैं। इसलिए जो भी पूर्ण प्रज्ञा तथा निर्वाण प्राप्त करने के इच्छुक हैं, उन्हें बुद्ध की खोज करनी चाहिए और पूरी श्रद्धा से उनके उपदेश का पालन करना चाहिए। जैसा कि आठवीं शताब्दी के एक लेखक अनंग वज्र ने कहा है, एक बुद्धिमान व्यक्ति को अवश्य ही एक सच्चे गुरु की शरण में जाना चाहिए, क्योंकि उनके बिना करोड़ों युगों तक भी सत्य को जाना नहीं जा सकता। और अगर सत्य का ज्ञान नहीं हुआ तो अंतिम लक्ष्य तक कभी नहीं पहुँचा जा सकता। इसलिए जीवन में यदि सौभाग्य से सत्य का भेद जानने वाले गुरु मिल जाएँ, जो इच्छा पूरी करने वाले आश्चर्यजनक रत्न हैं, तो पूर्णता प्राप्त करने का लक्ष्य रखने वाले व्यक्ति को अपनी पूरी शक्ति और श्रद्धा से उनका सम्मान करना चाहिए। उनकी तेजस्विता द्वारा ही असीम ज्ञान का आनंद प्राप्त होता है। इसलिए ऐसे नेक व्यक्ति जो पूर्णता की चाह रखते हैं, वे अपने गुरु के प्रति सच्चे हृदय से सदैव पूर्ण श्रद्धा भाव और सम्मान रखते हैं, जो असीम जीवन लाभ के दाता हैं। ध्यान देने योग्य बात तो यह है कि बुद्ध अपने देह स्वरूप में भी उस धर्म काय के द्वारा आलोकित रहते हैं, जो चरम सत्य, असीम और परम तत्व है।
एक विवेकशील व्यक्ति को इसी तथ्य के द्वारा उन्हें दूसरों से अलग पहचानने में सहायता मिलती है। इस प्रकार संसार में उनकी पहचान होती है और लोग उनके उपदेश की ओर ध्यान देते हैं। वज्रछेदिका प्रज्ञा पारमिता यानी डायमंड सूत्र में इस विचार को सार रूप में इस प्रकार व्यक्त किया गया है। वह परम शक्ति ही पुण्यात्माओं को प्रभाविता प्रदान करती है। इसी सूत्र पर टिप्पणी करते हुए एडवर्ड कॉन्स ने कहा है, यह एक जटिल विचार है और इसे व्यक्त करने के लिए एक जटिल शब्द का प्रयोग किया गया है। प्रभाविता शब्द के बहुत गहन अर्थ हैं और प्रभाविता ही मुझे सबसे उपयुक्त लगा। ऐसा भी कहा जा सकता है कि वे उसी से तेजस्विता प्राप्त करते हैं, शक्ति प्राप्त करते हैं, उसी से उन्हें विशिष्टता प्राप्त होती है अथवा उनकी महिमा होती है। भाव यह है कि पवित्र पुरुष उस बंधन रहित परम सत्ता से प्रकट होते हैं, उसी से उत्पन्न होते हैं और उसी के कारण अस्तित्व ग्रहण करते हैं। बुद्ध की व्यावहारिकता। बुद्ध के उच्च और अपरिवर्तनशील स्वरूप पर विचार करने के बाद पाली सूत्रों में बताई गई इस बात का ध्यान रखना आवश्यक है कि गौतम बुद्ध अपने देह स्वरूप में आध्यात्मिकता के एक व्यावहारिक मार्गदर्शक थे। उनका दृष्टिकोण बहुत व्यावहारिक था और वे उन प्रश्नों का उत्तर नहीं देते थे जो प्रश्नकर्ता के अभ्यास से संबंधित नहीं होते थे। दीघ निकाय के एक सुत्त में महात्मा बुद्ध के एक नए शिष्य चुंद ने पूछा कि जब अन्य मार्गों पर चलने वाले जिज्ञासु यह प्रश्न पूछें कि बुद्ध ने परलोक संबंधी गूढ़ कथनों का उत्तर देने से मना क्यों कर दिया तो उन्हें क्या कहना चाहिए? बुद्ध ने उत्तर दिया, उन्हें बताना चाहिए, मित्र, यह यानी परलोक संबंधी कथनों का उत्तर देना किसी के कल्याण का, धम्म का, श्रेष्ठ पुण्यशील जीवन का, मोह भंग का, विरक्ति का, वैराग्य का, शांति का, ज्ञान प्राप्ति का, बुद्धत्व की प्राप्ति, निब्बान का सहायक नहीं बन सकता। इसीलिए प्रभु ने इसे प्रकट नहीं किया है।
इस पर वे फिर से प्रश्न कर सकते हैं, फिर श्रमण गौतम ने उपदेश क्यों दिया है? तब उनसे कहना चाहिए, मित्र, यह व्यक्ति के कल्याण में, धम्म में, श्रेष्ठ पुण्यशील जीवन में, मोहभंग, विरक्ति, वैराग्य, शांति, ज्ञान प्राप्ति, बुद्धत्व की प्राप्ति में और निब्बान में कल्याणकारी हैं। इसीलिए प्रभु ने इसे प्रकट किया है। यह कथन पूर्ण रूप से बुद्ध के व्यावहारिक दृष्टिकोण को अभिव्यक्त करता है। चौदहवीं शताब्दी के जैन गुरु बसुई टोकुशो ने बुद्ध के इसी दृष्टिकोण की पुष्टि करते हुए स्पष्ट किया है। यद्यपि सभी मनुष्यों के भीतर जो परम मन है, उसके दायरे के बाहर कोई धर्म या बुद्ध नहीं है, परंतु गुरु सदैव शिष्य की क्षमता के अनुरूप उपदेश देते हैं। यदि तुम कहते हो कि धर्म दो हैं, तो तुम तथागत का अपमान करते हो। परंतु भले ही इस दृष्टिकोण के अनुसार धर्म दो नहीं हैं, फिर भी जनसाधारण के कर्मों पर निर्भर होने के कारण इस मार्ग पर प्रगति तीव्र गति से भी हो सकती है और धीमी गति से भी। इसी प्रकार ज्ञान प्राप्ति एकाएक भी हो सकती है और धीरे-धीरे भी, और भ्रमों से बुद्धत्व प्राप्ति तक की यात्रा उथली भी हो सकती है और गहन भी, और इस यात्रा की गहराई के अनुसार आंतरिक उपलब्धियाँ भी ऊँची अथवा मंद होंगी। बुद्ध ने जीवात्माओं को उनकी क्षमता के अनुरूप उपदेश दिया ताकि वे इसे स्वयं अपने अनुभव द्वारा समझ सकें। वास्तव में बौद्ध धर्म की यह एक विशेषता है कि यद्यपि धर्म एक ही है, फिर भी इसे समझाने के अनेक अलग-अलग ढंग हैं।